हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class seven rainbow English U P board की किताब लेसन वन को। लेसन वन का नाम है thank you God. इस वीडियो में हम लोग thank you God chapter के पूरे हिंदी में अर्थ को समझेंगे, पूरे लाइन बाय लाइन। और मैं आपको अच्छे से समझने के लिए मैं पूरा इसके उच्चारण को भी लिख दिया है और यहाँ पे ब्लू कलर में अर्थ को भी लिखा हुआ है। लेकिन कोई भी चीज़ को रटने का प्रयास मत कीजिए, इसके कॉन्सेप्ट को समझिए, तभी आप अच्छे से इसको सीख पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Thank you का मतलब होता है धन्यवाद देना और गॉड का मतलब होता है ईश्वर, यानी कि thank you God यानी भगवान को धन्यवाद। भगवान को धन्यवाद दे रहे हैं। यहाँ पे दो बच्चे हाथ जोड़कर प्रार्थना कर रहे हैं और किस चीज़ के लिए धन्यवाद दे रहे हैं, आइए इसको समझते हैं। तो हम लोग का पहला लाइन है for all the things around us big and small, यानी कि फॉर मतलब होता है के लिए, ऑल मतलब सभी, थिंग्स मतलब वस्तुएं, अराउंड मतलब होता है चारों तरफ आसपास, अस मतलब होता है हमारे, अस मतलब हमको भी होता है, लेकिन यहाँ पे जो सेंस आया है हमारे का सेंस निकलेगा। बिग मतलब बड़ा होता है, एंड मतलब और, स्मॉल मतलब छोटा, यानी कि हमारे आसपास की सभी चीज़ों के लिए, चाहे बड़ी हो और छोटी हो, उनके लिए धन्यवाद कर रहे हैं। पहले पूरे पोएम को समझिए, पढ़ेंगे तभी आप इसका अच्छे से अर्थ निकाल पाएंगे। आइए देखते हैं दूसरा line, for all the creatures on this earth short and tall, यानी कि इसका मतलब हो जाएगा कि इस धरती पर सभी प्राणियों के लिए, छोटे और बड़े जीव जंतुओं के लिए। मतलब कहने का यहाँ पे है फॉर मतलब के लिए, क्रिएचर्स मतलब होता है जीव जंतु या प्राणी होता है, ऑन this earth यानी इस पृथ्वी पर, दिस मतलब यह, अर्थ मतलब पृथ्वी, जमीन पर, ऑन मतलब पर, ठीक है, यानी कि इस पृथ्वी पर, शॉर्ट मतलब छोटा, एंड मतलब और, टाल मतलब बड़ा बोल सकते हैं, लंबा बोल सकते हैं, जैसे आप भाव को समझिए इसको, ठीक है, मतलब एक ही होता है। यानी कि इस धरती पर सभी प्राणियों के लिए, छोटे और बड़े, यानी कि इस धरती पर जो भी प्राणी है छोटे और बड़े, उन सभी के लिए धन्यवाद दे रहे हैं। पहले पढ़िए इसको पूरा सभी लाइन को, तब क्लियर हो पाएगा और आप लोगों को। For the lovely blue sky, the sun, the moon and all, वही फॉर मतलब के लिए, लवली मतलब होता है प्यारा, ब्लू मतलब नीला और स्काई मतलब आकाश, द सन मतलब सूरज, मून मतलब चंद्रमा, एंड मतलब और, आल मतलब सभी। यानी कि हो जाएगा इसका अर्थ निकालेंगे तो ब्लू यानी कि नीले, सुंदर नीले आकाश के लिए, आसमान के लिए, द सन सूर्य के लिए, the moon चंद्रमा के लिए, और सभी के लिए धन्यवाद कर रहे हैं, मतलब ईश्वर को धन्यवाद दे रहे हैं बच्चे। आइए और आगे बढ़ते हैं। अलमाइटी गॉड, अलमाइटी गॉड का मतलब होता है सर्वशक्तिमान, अलमाइटी मतलब होता है सर्वशक्तिशाली, जिसमें ज़्यादा बल हो, बलशाली बोलते हैं। गॉड मतलब भगवान, यानी कि सर्वशक्तिमान ईश्वर भगवान, ठीक है, जो भी बोल सकते हैं आप। We thank you, हम आपको धन्यवाद करते हैं या हम आपका धन्यवाद करते हैं।
And to you we call, और हम आपको पुकारते हैं या हम आपका स्मरण करते हैं। ठीक है, तो पहले चार लाइन का अर्थ एक बार फिर से समझ लेते हैं ताकि अच्छे से पूरे चार लाइन का आपको मतलब समझ में आ जाएगा। ये जो बच्चे प्रार्थना कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि for the for all the things around us big and small, यानी कि हमारे आसपास की सभी चीज़ों के लिए, वो चीज़ चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, उन सभी के लिए ईश्वर को धन्यवाद कर रहे हैं। ठीक है, आगे है for all the creatures on this earth short and tall, यानी कि इस धरती पर सभी प्राणियों के लिए, यानी सभी जीव जंतुओं के लिए, वो जीव चाहे छोटे हों चाहे लंबे हो चाहे बड़े हो, कुछ भी हों, उन सभी के लिए धन्यवाद देते हैं। और हम लोगों का है आगे for the lovely blue sky the sun the moon and all, यानी सुंदर नीले आसमान आकाश के लिए, सूर्य के लिए, चांद के लिए और सभी के लिए हम ईश्वर का धन्यवाद करते हैं, यानी हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु। उसके बाद आगे हम लोगों का है almighty God we thank you and to you we call, यानी कि सर्वशक्तिमान ईश्वर, सर्वशक्तिमान भगवान बोल सकते हैं, हम आपको धन्यवाद करते हैं और हम आपका स्मरण करते हैं, यानी हम आपको पुकारते हैं। किसके लिए पुकारते हैं? ये जो ऊपर हम लोग पढ़े हैं, हमारे आसपास की जितना भी छोटी चीज़ हैं, बड़े जीव हैं, जंतु हैं, उन सभी के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं और उन सभी चीज़ों के लिए हम लोग आप हम आपका स्मरण करते हैं या हम आपको पुकारते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे ये हो जाएगा। अगला जो हम लोगों का लाइन है स्टेंजा पोएम का, bless each one of us in your name as we pray. तो यहाँ पे देखिए ब्लेस का मतलब होता है आशीर्वाद देना, ईच मतलब होता है प्रत्येक, सभी को, वन मतलब एक होता है, लेकिन यहाँ पे ये जो है वन ऑफ अस यानी कि हम में से, यहाँ पे ईच वन जो पढ़ेंगे ना, यहाँ पे ईच वन का मतलब होता है, ईच वन ऑफ अस का मतलब होता है कि हम में से प्रत्येक को, यानी हम में से हर एक को, कहने का मतलब ये होता है यहाँ पे। इन your name यानी कि आपके नाम से, आपके नाम में, एज we pray जैसा कि हम आपके नाम की प्रार्थना करते हैं, हम आपको नाम लेकर, मतलब यहाँ बोल सकते हैं कि जैसा कि हम आपका नाम लेकर प्रार्थना करते हैं, हम में से प्रत्येक को आशीर्वाद दीजिए। ठीक है, तो इस लाइन का मतलब समझ गए होंगे। Bless each one of us in your name as we pray, यानी कि हम में से प्रत्येक को आशीर्वाद दीजिए जैसे कि हम आपके नाम से प्रार्थना करते हैं या हम आपके नाम लेकर आपको याद करते हैं, तो हम में से आप प्रत्येक को आशीर्वाद दीजिए। इस लाइन का मतलब यही होगा। आगे बढ़ते हैं, give Us love kindness and courage day by day. Give का मतलब होता है देना, प्रदान करना, दीजिए। अस मतलब हमको, लव मतलब प्यार, काइंडनेस मतलब होता है दयालुता, एंड मतलब और, करेज मतलब साहस, डे बाय डे का मतलब होता है दिन प्रतिदिन। तो इसका मतलब निकालेंगे आप लोग तो हो जाएगा हमें दिन प्रतिदिन प्रेम, काइंडनेस मतलब दयालुता, एंड मतलब और, करेज मतलब साहस, डे बाय डे का मतलब दिन प्रतिदिन, हमें दिन प्रतिदिन प्रेम, दयालुता और साहस दीजिए। आगे है लाइन में may we live in peace and harmony where we stay. देखिए यहाँ पे जो बताया गया है, वेयर मतलब होता है जहाँ, ठीक है, जहाँ भी हम रहें, यानी जहाँ भी हम लोग रहें, वी मतलब हम होता है, हम लोग दोनों बोल सकते हैं। जहाँ भी हम लोग रहें वहाँ क्या हो, शांति और सद्भाव से रह सकें, मतलब कि रहें। तो देखिए यहाँ पे मे जो लगाया गया है, मतलब जैसे कि हम लोग किसी से इजाज़त मांगते हैं तो वहाँ पे मे का प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पे वही किया गया है। तो हम यहाँ पे रह सके भी बोल सकते हैं या रहें बोलेंगे तो भी आपका अर्थ क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर समझिए इसको, may we live in peace and harmony where we stay, यानी कि हम जहाँ भी रहें वहाँ शांति और मेल मिलाप से रहें। हार्मनी का मतलब होता है सद्भाव, सामंजस्य, मेल मिलाप। एक इंग्लिश का कई अर्थ हिंदी में होता है, आप जैसे समझना चाहते हैं उसे समझ सकते हैं, ठीक है। आगे लाइन हम लोगों का है, give us the strength to serve you come what may. ये जो है कम what may, इसका मतलब होता है चाहे कुछ भी हो जाए, यानी किसी भी परिस्थिति में, कहने का मतलब है, ये एक फ्रेज है। कम what may का मतलब होता है चाहे कुछ भी हो जाए। Give us the strength to serve you, यानी कि गिव मतलब प्रदान कीजिए, दीजिए, अस मतलब हमको, स्ट्रेंथ मतलब बल, टू सर्व मतलब सेवा करने के लिए, और यू मतलब आपकी, यानी कि चाहे जो भी हो जाए, यानी चाहे जो भी हो, हमें आपकी सेवा करने का बल प्रदान कीजिए, ताकत प्रदान कीजिए। कहने का मतलब यहाँ पे ये है। आगे जो लाइन हम लोगों का है, be with us O God. Be मतलब रहो, we with us मतलब हमारे साथ, ओ गॉड मतलब हे भगवान, in what we say and do. In what का मतलब यहाँ पे है जो, ठीक है, जो, वाट मतलब क्या होता है, लेकिन यहाँ पे मतलब इसका क्या निकलेगा, जो। तो हो जाएगा यहाँ पे हे भगवान, हे परमेश्वर, वी से मतलब से मतलब कहना होता है और डू मतलब करना होता है, ठीक है। तो हे भगवान या हे परमेश्वर, हम जो कहते हैं और करते हैं उसमें आप हमारे साथ रहो, ठीक है। आगे हम लोगों का जो लाइन है देखते हैं, इसको पढ़ते हैं। एक्सेप्ट this prayer, accept मतलब होता है स्वीकार करो, यानी स्वीकार करना। दिस मतलब यह, प्रेयर मतलब प्रार्थना, ओ गॉड हे भगवान, यानी कि इस प्रार्थना को स्वीकार कीजिए हे भगवान, हे ईश्वर। We bow down, इसको बोलते हैं bow, B O W bow down, ठीक है। तो हम लोग बाउ डाउन मतलब होता है झुकाना, मतलब कि झुकाते हैं, नमन करते हैं। और टू you मतलब कि हम आपके सामने सिर झुकाते हैं, नतमस्तक होते हैं। इस लाइन का कहने का मतलब ये है, ठीक है। यानी कि हे भगवान, इस प्रार्थना को स्वीकार कीजिए, हम आपके सामने झुकते हैं। तो इसमें आपका जो अर्थ था यही था। आप इसको एक बार दो बार पढ़िए और अच्छे से आप इसको क्लियर हो जाएगा। और अगले जो वीडियो आएगा इसका क्वेश्चन आंसर का आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।